स्टापलस के सीरियल कभी-कभी इत्तिफाक से में अनुभव के परिवार पर आ गई है बड़ी मुसीबत और देखे कैसे सभी घर की ओरते अपने जेवर दे रही है असल में गोलू चाचा के उपर लग गया है गोलमाल का इल्साम जिसके बाद घरवालों को हो रही है बेहत प जेवर जाएंगे तो क्या होगा ज्याद से ज्याद से ज्याद कला सुना होगा कान सुने होंगे लेकिन गोलू अगर इस खर से चला गया तो इस गर का अंगन सुना हो जाएगा पर हम इस खर के आंगन को कभी सुना नहीं होने थेगे सरगम बिल्कुल ठीक बोल रही हो का जी बहाबी करिस्ता देवर से होता है जेवर से नहीं हमार गोलों को कुछ हो गया तो इंगेना को चाटेंगे गरीब वो होते हैं बडी मा जिनके पास अपने नहीं होते ज़रा नजर उठा के देखिए देखिए जिसके पास इतना बड़ा परिवार हो वो दुन्या में कुछ भी हो सकता है लेकिन गरीब नहीं हो सकता पर मैंने न टीवी में देखा है कि पुलिस पूछताज के दौरान बहुत जादा सक्ती करती है अगर उन्होंने पापा के साथ भी ऐसा ही कुछ किया तो नहीं चाले बगवान अगर उन्होंने खुद को कुछ कर लिया तो कभी खुशी, कभी गम, कभी रोना, कभी हसना तो चलता ही रहता है जो ऐसे एक फैमिली होती है एक मेंबर की खुशी भी सबकी खुशी बन जाती है और एक फैमिली मेंबर की अगर प्रॉब्लम होती है तो वो सारे घर की प्रॉब्लम बन जाती है और आज एसा एक बहुती, यूनो मुश्किल वाला समय इस फैमिली पे आया है जहाँ हमारे जो भाई है उन पे अक्यूजिशिंस है उनकी मॉरल कॉंड़क्ट पे अक्यूजिशिंस है उनके ओफिस में उनने अक्यूज किया है तो उनका एक बहुत बड़ा आउटबरस्ट हो रहा है घर पे आके एंड इसी में हम सारे लोग चुड़े हुए है फैमिली टोटल सपोर्ट कर रहे हैं और और आटमाटिकली सारे एमोशन्स फ्लो करते हैं सीन के दोरान क्योंकि हर किसी की लाइफ में कभी न कभी ऐसा मोड आता है जहां आपके फैमिली मेंबर्स मुश्किल में है और आप उन्हें मदद करना चाह रहे हैं आप उन्हें उस प्रॉब्लम से निकालना चाह रहे हैं वो ही हमारे आज का ये सीक्विन्स हम शूट कर रहे हैं तो आई थिंक जो लोगों के बहुत चहीते हो चुके हैं शो में गोलु चाचा उन हमारी जो बाकी की फैमिली है वो हम कैसे सारे भाई, भाबियां, बच्चे सब मिलके गोलु चाचा को इस प्रॉब्लम से कैसे निकालेंगे वो हम शूट करने हैं